ओम शांति। आज 16 सितंबर 2021 है और Aaj ki Murli में बाबा ने हम बच्चों को कहा कि यदि हम बगैर सज़ा खाए घर जाना चाहते हैं बाबा के साथ, तो हमें उसका पुरुषार्थ करना है, स्वयं को सतो प्रधान बनाना है। आज बाबा ने हम बच्चों को वरदान दिया, अपनी श्रेष्ठता द्वारा नवीनता का झंडा लहराने वाले शक्ति स्वरूप भव। तो बाबा ने हम बच्चों को कहा कि अभी तक जितनी भी सेवाएं हुई वो बहुत अच्छी हुई, लोगों ने स्नेह का अनुभव किया, सहयोग का अनुभव किया, लेकिन अब जैसे जैसे समय समीप आ रहा है और हम सभी यही चाहते हैं कि जल्द से जल्द प्रत्यक्षता हो जाए, तो उसके लिए हमें भी नवीनता का झंडा लहराना होगा, न्यूनेस करनी होगी। लोगों ने बहुत समय से सुना है, सुनाया है, बहुत सारे प्रदर्शनी मेले आदि भी देखे हैं, लेकिन अब लोग अनुभव करना चाहते हैं। हम दूसरों को तभी अनुभव करा सकते हैं जब हम अपने शक्ति स्वरूप में स्थित हों। बाबा आत्मा को भी शक्ति कहते हैं। हम जब अपने शक्तिशाली स्वरूप में होते हैं तो हर परिस्थिति में अचल अडोल भी होते हैं, आत्मिक गुणों का भी दूसरों को अनुभव कराते रहते हैं। तो इस अभ्यास को जितना हम बढ़ाएंगे कि हमारा कहना उन्हें अनुभव में ले आए, आत्मा का परिचय हम बोल के भी दे सकते हैं और अपने स्वरूप के द्वारा भी दे सकते हैं। अगर हमें ये स्वरूप बनना है तो बाबा हमेशा शक्ति को शिव के साथ ऐड करते हैं। जब शिव शक्ति बन जाते हैं तो हमारा शक्तिशाली स्वरूप हो जाता है। तो आज सारा दिन मैं शक्ति हूँ और शिव के साथ हूँ। शिव शक्ति कंबाइंड स्वरूप होकर अपने शक्तिशाली स्वरूप को हम इमर्ज करें। ओम शांति।